हेलो दोस्तों, आज से हम लोग class twelfth chemistry part second से सबसे पहले ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को हम लोग आज से स्टार्ट करने चल रहे हैं, जिसमें आप लोग देखेंगे चैप्टर वाइज। फर्स्ट चैप्टर आप देखें, इसमें पार्ट सेकंड का फर्स्ट चैप्टर, वैसे तो आप टेंथ है देखेंगे, ये यूनिट वाइज है। Haloalkanes and haloarenes हम लोग देखेंगे, फिर alcohols, phenols and ethers, aldehydes, ketones and carboxylic acids, इसके बाद organic compounds containing nitrogen, biomolecules, polymers and chemistry in everyday life. ठीक, तो आप देख रहे हैं ये बुक जो है इसी से हम लोग देखेंगे modern modern ABC chemistry, India's first smart book. बहुत ही अच्छी बुक है, यहाँ तक कि ये TGT PGT में भी काफ़ी सहायक है। तो एक एक करके हम लोग सबसे पहले थियरी पार्ट पढ़ेंगे, इसके बाद फिर इसके बाद हम लोग फिर क्वेश्चन क्रम से सॉल्व करेंगे। ठीक, तो देखिए ये यूनिट टेन आपका unit ten organic chemistry class twelfth है का पार्ट सेकंड है, HALOALKANES AND HALOARENES. आइए देखते हैं। देखिए सबसे पहले ये जान लेते हैं कि HALOALKANES है क्या, इसके बाद HALOARENES, फिर डिटेल इसके बारे में हम लोग अध्ययन करेंगे। ठीक, तो देखिए HALOALKANES क्या होता है, ज़रा समझिएगा, ध्यान दीजिए। देखिए haloalkanes, halo haloalkanes haloalkanes जो होता है यह हैलोजन और एल्केन का डेरिवेटिव होता है। मतलब कहने का तात्पर्य क्या है, हैलो का तात्पर्य है हैलोजन से। हैलोजन को आप एक्स से डिनोट करेंगे, जिसके अंतर्गत आपका फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन ये सब आएगा। और एल्केन्स आप ज़रा देखें, एल्केन्स कहने का तात्पर्य ये जो भी कंपाउंड हैं, जैसे ये मेथेन है, एथेन है, methane, ethane, propane, C three H eight, आप कह सकते हैं इस जनरल फार्मूले से जो बना होगा C N H two N plus two. ठीक, इससे जो बना होगा। एन बराबर यहाँ नंबर ऑफ कार्बन है, जानते रहिए, ठीक है। तो इसके हैलोजनों के और साथ ही साथ ये एल्केनों के जो डेरिवेटिव कंपाउंड्स होंगे उन्हीं के बारे में अध्ययन करेंगे। जैसे जैसे ज़रा समझिएगा, देखिए जैसे जैसे अभी आप कोई एल्केन मान लीजिए आपने ले लिया मीथेन, ठीक है। मीथेन के साथ आपने कोई किसी भी हैलोजन क्रिया आप करवा लें, यहाँ जनरल में हम एक्स टू ही लिख दे रहे हैं, गैसीयस स्टेट में होता है इसलिए एक्स टू ही इसे लिखा जाता है, है ना। <clears throat> यहाँ तक कि जैसे ब्रोमीन देखते हैं लिक्विड है, लेकिन फिर भी हमें हम लोग उसको ऐसे लिखते हैं एक जनरल वे में। देखिए अब जैसे ये सनलाइट में क्रिया करवाई जाए, है ना, सनलाइट डायरेक्ट लिखा हो सकता है या फिर अल्ट्रावायलेट लिखा हो सकता है या फिर देखें एच न्यू लिखा हो सकता है, एच न्यू, ठीक, कुछ भी तो आप जान लेंगे सनलाइट में ही हो रही है क्रिया। अब जैसे क्रिया अगर होती है तो होगा क्या, एक हाइड्रोजन को रिप्लेस कर देता है हैलोजन, है ना, और बना लेता है क्या, सी एच थ्री एक्स और साथ ही साथ एच एक्स, ठीक। तो ये तो क्रिया आप जानते हैं, जैसे कोई भी रिएक्शन यदि सनलाइट में होता है तो वो फ्री रेडिकल रिएक्शन होता है। कैसा होगा, फ्री रेडिकल रिएक्शन होता है, है ना। और फ्री रेडिकल रिएक्शन जो होते हैं वो अनियंत्रित होते हैं, मतलब वे तब तक होते रहते हैं जब तक कि यहाँ के संपूर्ण हाइड्रोजन को वो रिप्लेस न कर दें। अर्थात अगर आप ध्यान से देखें तो ये अब क्रिया और आगे होती चली जाएगी। जब यहाँ आप देख रहे हैं सी एच थ्री एक्स बना हुआ है, यह पुनः सी एच थ्री एक्स ये पुनः हैलोजन से क्रिया कर लेगा और वो सनलाइट सब कुछ प्रेजेंट है यहाँ पर, जानते रहिए। और पुनः हाइड्रोजन को एक हाइड्रोजन और रिप्लेस करेगा तो यहाँ दो ही हाइड्रोजन बचेंगे, हैलोजनों की संख्या बढ़ जाएगी, ठीक। और अगेन यहाँ पर ये एच एक्स का फॉर्मेशन होगा और फिर ये क्रिया करेगा, देखिए फिर पुनः ये क्रिया करेगा। वहाँ पर आप जानते हैं ये देखिए C H two X two plus X two, ठीक, और यहाँ एक एच और यहाँ से रिप्लेस होगा तो बचेगा क्या, सी एच एक्स थ्री, ठीक, ये बन, ये यहाँ पर बन जाएगा। और साथ ही साथ देखिए यहाँ पेज चेंज था इसलिए इस तरीके से हुआ। अब पुनः मैं लिख दे रहा हूँ, ये C H two X two है और प्लस एक्स टू Arrow C H X three बनेगा, ठीक, और साथ ही साथ एच एक्स भी बनेगा। अब देखिए ध्यान दीजिए, ये जो बना है इसी को आप हम, हम क्या कह देंगे, हैलोफार्म कह देंगे। हैलोफार्म मतलब जैसा हैलोजन लिए रहेंगे, क्लोरीन लिए रहेंगे क्लोरोफार्म, ब्रोमीन लिए रहेंगे ब्रोमोफार्म, आयोडीन लिए रहेंगे तो आयोडोफार्म, ठीक है, इस तरीके से। अब जरा देखिए ये पुनः यही हैलोफार्म सी एच एक्स थ्री जो है ये अगेन क्रिया कर लेगा हैलोजन से और ये बना लेगा क्या, सी एक्स फोर और प्लस एच एक्स। अब देखिए ये सी एक्स फोर, अब यहीं पर अब क्रिया रुक जाएगी। तो इस तरीके से इसमें क्या क्या हम लोगों ने देखा, अब ध्यान से देखिए। एक तो हम लोगों ने देखा ये सी एक्स फोर बना, और दूसरा अभी हम लोगों ने यहाँ देखा था C H X three, page change होने के कारण यहाँ कट गया था। तो एक तो ये बना, और आप देखेंगे यहाँ पर ये C H two X two बना, और अभी आपने देखा था कि यहाँ सी एच थ्री एक्स बना था, सी एच थ्री एक्स, यानी ये सभी क्या कहे जाएंगे, यही सब कंपाउंड जो हैं आपके कहे जाएंगे हैलोजन के क्या हैं, हैलोजन के ये HALOALKANES कहे जाएंगे, ठीक है। HALOALKANES क्या क्या बना था अभी आपने देखा था, एक तो ये बन गया था सी एच थ्री एक्स, ठीक, दूसरा बना था C H two X two, तीसरा बना था सी एच एक्स थ्री और चौथा बना था सी एक्स फोर, ठीक। तो इस एक हैलोजन अगर रहेगा तो उसको हम क्या कह देंगे, मोनो हैलो, ठीक है, मोनो हैलो या केवल हैलो, हैलो एल्केन कह सकते हैं या मोनो हैलो एल्केन कह सकते हैं, वैसे जनरली हैलो एल्केन ही कहेंगे, ठीक है। इसमें इसको आप क्या कहेंगे, डाई हैलो एल्केन, इसको क्या कह देंगे, ट्राई हैलो एल्केन, और इसको tetra halo alkane. Tetra means यहाँ चार हैलोजन है इसलिए टेट्रा कह रहे हैं। एक रहेगा तो मोनो, दो रहेगा तो डाई, तीन रहेगा ट्राई, चार रहेगा टेट्रा, ठीक। तो इन्हीं सभी का अध्ययन हम लोग इस चैप्टर में करने वाले हैं, ठीक। तो आइए देखते हैं, ध्यान दीजिए जरा, देखिए पहले इससे इंट्रोड्यूस हो जाइए। देखिए, the replacement of one or more hydrogen atoms of a hydrocarbon aliphatic or aromatic by an equal number of halogen atoms results in the formation of Haloalkanes अभी आपने देखा था कि जितने हैलोजन जुड़ेंगे उतने ही हाइड्रोजन रिप्लेस होंगे, है ना। तो ऐसे कंपाउंड जो ऑब्टेन होंगे उन्हीं को हम क्या कहेंगे, हेलो एल्केन्स कह देंगे, है ना, या एल्किल हैलाइड भी उसी को कह देंगे। अभी हम लोग आगे देखेंगे, आप सब नामकरण जब करेंगे I U P A C common name है, इन सब में सब क्लियर हो जाएगा। और देखिए हेलो एरीन्स क्या होता है। हेलो एरीन्स जैसे, जैसे आप बेंजीन ले लीजिए, है ना, बेंजीन ले लीजिए, जैसे देखिए जैसे सी सिक्स एच सिक्स अगर ले लिए हम लोग, अब इसके साथ हैलोजन क्रिया करवा दें अगर, तो क्या बनेगा, एक एच रिप्लेस हो जाएगा, तो C six H five X और साथ ही साथ एच एक्स, एच एक्स ये भी बनेगा। तो इसी को हम लोग क्या कह देंगे, यहाँ हेलो एरीन्स कह देंगे, है ना। अब जैसा आप लिए रहें, है ना, आप ले सकते हैं फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये सब। फ्लोरीन का रिएक्शन थोड़ा एक्सप्लोसिव नेचर, विस्फोटक प्रकृति का होता है, इसलिए विशेष रूप से उसकी अलग रिएक्शन होती है, आपको बताया जाएगा, ठीक। तो ये जानते रहिए कि इसे हम क्या कहेंगे, हेलो एरीन्स कह देंगे। इस तरीके से और बहुत से कंपाउंड होते हैं, इसके डेरिवेटिव होते हैं बेंजीन के, जैसे फिनाल के साथ आप रिएक्शन करवा दें, टालुइन के साथ करवा दें हैलोजन का, तो उसके डेरिवेटिव मिलते हैं। जैसे क्लोरो, जैसे आर्थ्रोपैरामेटा, ये पोजीशन भी होता है आपको। जैसे देखिए यहाँ एक देख ही लीजिए, जैसे ये देखिए अगर ये आपका क्या है, यहाँ अगर मान लीजिए ओ एच है, तो इसे आप क्या कह देंगे, ये आपका फिनाल हो जाएगा, ठीक। फिनाल अगर यहाँ आर्थ्रो पोजीशन पर क्लोरीन जुड़ता है तो इसको क्या कहेंगे, आर्थ्रोक्लोरोफिनाल, ठीक है। और अगर यहाँ पर जुड़ता, यहाँ पर जुड़ता तब इसको हम क्या कहते हैं, मेटाक्लोरोफिनाल। और यहाँ पर अगर जुड़ता तब इसको हम क्या कहते हैं, पैराक्लोरोफिनाल। इसी तरीके से ध्यान दीजिए कि क्लोरीन अगर यहाँ जुड़ा होता, यही क्लोरीन अगर यहाँ जुड़ा होता इस पोजीशन पर, तब भी आर्थ्रो होता। ध्यान दीजिए अगल बगल जो होते हैं, यहाँ पर, यहाँ पर, तो ये आर्थ्रो होंगे, उसके नेक्स्ट वाले यहाँ, यहाँ और साथ में इस साइड, यानी यहाँ और यहाँ, तो वो मेटा पोजीशन है। और एकदम सीधे उसी के अपोजिट यहाँ पर, यहाँ पर हम क्या कहेंगे, ये पैरा पोजीशन है। ठीक उसी तरीके से नामकरण भी होता है। देखिए देखिए जैसे haloalkane R X where R is alkyl group. R X कहीं लिखा गया तो आर मतलब क्या कहेंगे आप, एल्किल ग्रुप, एल्किल ग्रुप, इसको क्या कहेंगे, एल्किल ग्रुप है यह, ठीक है, एल्किल ग्रुप। और एक्स क्या है, ये ध्यान दीजिए हैलोजन है, जैसे फ्लोरीन हो सकता है, क्लोरीन हो सकता है, ब्रोमीन हो सकता है, आयोडीन हो सकता है, इस तरीके से, ठीक। ये सारी बातें भी जानते रहिए। देखिए हेलोएरीन्स में A R X where A R is arene, X is halogen atom, fluorine, chlorine, bromine, iodine, इतना तो समझ ही रहे हैं, ठीक। आगे देखिए दस, haloalkanes and haloarenes are halogen derivatives of aliphatic and aromatic hydrocarbons. ये एलिफैटिक और एरोमेटिक के ध्यान दें डेरिवेटिव्स, हैलोजन के डेरिवेटिव्स हो सकते हैं, मतलब हैलोजनों के भी उत्पन्न हो सकते हैं, ठीक। देखिए आगे चेक करिए ज़रा, देखिए haloalkanes contain halogen atom attached to the S P three hybridized carbon. S P three hybridized carbon का मतलब क्या होता है, देखिए जैसे ये कार्बन है, अभी यहाँ से ये हाइड्रोजन जुड़ा है, यहाँ भी हाइड्रोजन जुड़ा है, यहाँ नीचे भी हाइड्रोजन जोड़ देते हैं, ठीक है, यहाँ भी हाइड्रोजन जुड़ा, तो इसी से जब हैलोजन जुड़ा रहे, ठीक है, हैलोजन जुड़ा रहे, तो ये कार्बन जो देख रहे हैं, ये कार्बन, ये कार्बन क्या है, S P three hybridized carbon है। कैसे पता चला, क्योंकि आप ऐसे सिंपली देख सकते हैं कि यहाँ सिग्मा बॉन्ड्स काउंट करके देख सकते हैं, one two three four, four sigma अगर कहीं पर है, यदि फोर सिग्मा बॉन्ड है कहीं पर, तो आप उसको क्या कहते हैं, एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन कह देते हैं। तो S P three hybridized carbon है ये, ठीक है, ये भी जानते रहिए। तो इस तरीके से आप इसको क्या कह सकते हैं, S P three hybridized carbon से ये अटैच होता है, ठीक। आगे देख लीजिए, थोड़ा सा जूम कर दें जिससे दिखे। और नेक्स्ट ज़रा देखिए, इसी तरीके से आप और क्या कह सकते हैं। हम्म, नेक्स्ट है कि S P three hybridized carbon atoms of an alkyl group whereas haloarenes contain halogen है। देखिए ये हैलोजन रखते हैं, कौन, हैल, ये जैसे कोई एरीन ग्रुप है, हेलो एरीन ग्रुप है, तो उसमें संकरण अगर आप चेक करेंगे तो एस पी टू होता है, S P two hybridized carbon से हैलोजन अटैच होता है। जैसे, जैसे आप चेक करिए, ध्यान दीजिए, ये है, ठीक है, बेंजीन है, बेंजीन रिंग है। एक हाइड्रोजन यहाँ से हम रिप्लेस करके यदि यहीं क्लोरीन जोड़ दें तो अब आप यहाँ पर जो कार्बन है, ध्यान देना, यहाँ पर जो कार्बन है, यहाँ पर इस कार्बन को अगर आप चेक करें तो इसमें कितने सिग्मा कितने पाई हैं। देखिए ये क्लोरीन जो है ये तो सिग्मा बॉन्ड से जुड़ा है, इसमें भी डबल बॉन्ड वाला जो है ये पाई है और ये सिग्मा है, इधर भी सिंगल बॉन्ड सिग्मा। तो आप कितने सिग्मा देख रहे हैं यहाँ, एक सिग्मा, दो सिग्मा, तीन सिग्मा, तीन सिग्मा और एक पाई। तो तीन सिग्मा बॉन्ड और एक पाई बॉन्ड अगर कहीं रहे तो उसको आप एस पी टू संकरण कह देते हैं। ठीक, तो क्लियर हो रहा होगा ये। ठीक, आगे देखिए, these classes of compounds find wide applications in industry as well as in our day to day life. अब देखिए ये सभी जो आप देख रहे हैं कंपाउंड्स, ये हमारे दैनिक जीवन में काफ़ी उपयोगी होते हैं। Some naturally occurring halogen containing organic compounds, कुछ तो नेचुरली प्राप्त होते हैं, है ना, प्राकृ-, प्राकृतिक रूप में ही, वो सिंथेटिक रूप में नहीं होते, मतलब बनाए नहीं जाते, वे नेचुरल अकरिंग होते हैं, मतलब नेचर में ही पाए जाते हैं, है ना, मानव निर्मित नहीं होता, सीधा सीधा आप कह सकते हैं। देखिए <clears throat> ज़रा, ये some naturally occurring halogen containing organic compounds are important in health care, मतलब वो जैसे आप देखते हैं हेल्थ केयर में भी काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं, एंड मेडिसिन्स, और यहाँ तक कि वो मेडिसिन के रूप में, दवाइयों के रूप में भी उपयोगी होती हैं, है ना, कुछ इस तरीके के कंपाउंड्स होते हैं। देखिए some synthetic organic halogen compounds are also clinically useful, कुछ तो देखते हैं <clears throat> जो मानव निर्मित हैं, सिंथेटिक ऑर्गेनिक हैलोजन, ध्यान दीजिए सिंथेटिक मतलब मानव निर्मित जो होते हैं वो भी क्लिनिकली यूजफुल होते हैं, है ना। अगला पॉइंट जरा चेक करिए, देखिए देखिए फॉर एग्जांपल जैसे chloroquinone, chloroquinone is used for the treatment of malaria. Malaria के यूज में यहाँ तक कि <clears throat> हम लोग देखिए क्लोरोक्विनोन, जरा ध्यान देना, इसको याद रखिए, क्लोरोक्विनोन कहाँ यूज होता है, तो मलेरिया एंड हैलोथेन, ध्यान देना मलेरिया और हैलोथेन And halothane is used. Halothane कहाँ प्रयोग होता है? Surgery, surgery as an anaesthetic, है ना, एनेस्थेटिक के रूप में, मतलब बेहोश वहोश करने में, बेहोश वहोश करने में इसका उपयोग किया जाता है। किसका? हैलोथेन का। इन मॉडर्न इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री, है ना, जो आधुनिक इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्रीज हैं उसमें इनका उपयोग और इनको प्रिपेयर किया जाता है और क्लिनिकल सर्जरी के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। Halogenated solvents such as trichloroethylene are used for cleaning semiconductors, chips and other components. देखिए ट्राइक्लोरोएथाइलीन जो है वो कहाँ उपयोगी होता है? For cleaning, for cleaning semiconductors, जो अर्धचालक होते हैं उनको क्लीनिंग करने में, मतलब उनको साफ करने में, चिप्स, चिप्स जरा ध्यान दें, एंड अदर कंपोनेंट्स और अन्य जो अवयव होते हैं उनको स्वच्छ रखने में, साफ करने में, जिससे वो आ, स्वच्छ बने रहें, इसका उपयोग किया जाता है। देखिए above all these, above all these organic halogens compounds are used as important starting material for the, for the synthesis of wide range of other substances. देखिए ऊपर जो और भी कुछ हैलोजन के कंपाउंड हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड जो हैं हैलोजन के, ये सब बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। किसमें? देखिए for synthesis of a wide range of other substances, और विस्तृत रूप में अन्य पदार्थों को सिंथेसिस करने में, बनाने में, ठीक। तो देखिए इस तरीके से आज अभी इंट्रोडक्शन था। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में यहाँ से देखेंगे classification of halogen derivatives and hydrocarbons, ठीक। थैंक्स।